भारत बांग्लादेश सीरीज में हो सकती है स्टार गेंदबाज की वापसी। जी हां, हम बात कर रहे हैं मोहम्मद शमी की। दो हज़ार तेईस ओडीआई वर्ल्ड कप के बाद ये खिलाड़ी हमें Cricket के मैदान पर खेलते हुए नजर नहीं आया। एंकल इंजरीज के चलते इन्हें आईपीएल से भी बाहर किया गया और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का भी ये हिस्सा नहीं थे। लेकिन अब कुछ खबरों की माने तो बांग्लादेश वाली सीरीज में भारतीय टीम में वापसी कर सकते हैं मोहम्मद शमी। मोहम्मद शमी को वनडे वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस के दौरान एंकल इंजरी हो गई थी, जिसके बाद उन्हें रिकवरी के लिए भेजा गया था। वो अपनी रिकवरी में सिग्निफिकेंट स्ट्राइड्स कर रहे हैं और सितंबर में बांग्लादेश के खिलाफ टेस्ट सीरीज के लिए भारतीय मेंस टीम में उनके जुड़ने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। ए एन आई की एक रिपोर्ट के अनुसार शमी की रिकवरी का update B C C I chief selector Ajit Agarkar ने शेयर किया है। वे अब इस बात पर विचार कर रहे हैं कि क्या शमी को अपनी फिटनेस सुधारने के लिए दिलीप ट्रॉफी के लिए कम से कम एक मैच खेलना चाहिए। शमी फिलहाल बेंगलुरु में एन सी ए यानी नेशनल Cricket एकेडमी में अपने रिहैबिलिटेशन के लास्ट स्टेज में है। जुलाई में श्रीलंका टूर के लिए भारत के रवाना होने से पहले चीफ सिलेक्टर अजीत अगरकर ने कंफर्म किया था कि शमी ने गेंदबाजी शुरू कर दी है और इंडिकेशन दिया कि बांग्लादेश के खिलाफ उन्नीस सितंबर से चेन्नई में शुरू होने वाला पहला टेस्ट उनकी वापसी का टारगेट होगा। अगरकर ने कहा था, बहुत सारे टेस्ट आने वाले हैं, हमें कुछ डेप्थ की आवश्यकता होगी। बुमराह, शमी, सिराज कुछ समय से आसपास हैं, ये क्लियर है, लेकिन इसके इर्द गिर्द कुछ बातचीत होगी। बहुत सारी फर्स्ट क्लास Cricket आने वाला है ताकि हम उस तरह से लोगों को तैयार कर सके। भले ही शमी भारत के कुछ या सभी होम टेस्ट नहीं खेल पाते, जिसमें बांग्लादेश के खिलाफ दो और न्यूजीलैंड के खिलाफ तीन टेस्ट शामिल हैं, लेकिन उनके पास ऑस्ट्रेलिया दौरे के लिए अपनी गेंदबाजी लय हासिल करने के लिए काफ़ी ज़्यादा समय है। टीम पाँच नवंबर को न्यूजीलैंड के खिलाफ तीसरा टेस्ट समाप्त होने के तुरंत बाद रवाना हो जाएगी। इसके अलावा रणजी ट्रॉफी अक्टूबर में शुरू होगी। शमी को अपनी फॉर्म बनाने के लिए कई अवसर प्रदान करेंगे। शमी की एंकल इंजरी जो दो हज़ार तेईस वनडे वर्ल्ड कप के तुरंत बाद स्पष्ट हो गई थी, शुरू में मामूली मानी गई थी। हालांकि लगातार स्वेलिंग के कारण सर्जरी का निर्णय लेना पड़ा, जिसके कारण यह फरवरी मार्च में इंग्लैंड के खिलाफ होम टेस्ट और गुजरात टाइटंस के लिए I P L दो हज़ार चौबीस से चूक गए। और अब ये खबरें हैं कि जो भारत बांग्लादेश सीरीज होगी उसमें मोहम्मद शमी वापसी कर सकते हैं, लेकिन ये चीज़ अभी बिल्कुल भी क्लियर नहीं की गई है कि मोहम्मद शमी इस सीरीज़ में खेलेंगे या नहीं। आपका इस पर क्या कहना है हमें Comment सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और Cricket Kesari को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ऐसी और भी अपडेट्स के लिए देखते रहिए Cricket Kesari.